गुमालमी नगरपईशित की करमचारियों के द्वारा शहर में टैम्पों के द्वारा इकितित किये जा रहे ही कुड़े को सड़क के साथ व एस्टीम कारेले के चंद कदम की दूरी पर जलाया जा रहा है जिस थान पर ये कुड़ा जलाया जा रहा है उस जगा से एस्टीम करेली की दूरी मातर 20 मिनिट भी नहीं है कूडे से उठ रहे धुए से बातवन भी दूशित हो रहा है ये सब नगरपेशित नियमों का ताक पर रख कर कर रही है जिसका खामयाजा आम जंता को भगतना पड़ रहा है नगरपेशित के करमचारी शहर की विविन स्थानों से कूडे को एकतित करनी के उपरांत उस थान पर कूडे को एकठा कर देती है और बहां पर आग के हवाले कर दिये जाता है स्थानिय लोगों ने कहा है कि इस तरह सड़क के साथ कूडे को जलाना गलत है क्योंकि इस सड़क के रास्ते काफी संख्या में लोग जाती है तथा तहसील कारेले में भी लोगों का आना जाना लगा रहता है लोगों में रमेश्ट कुमार अशोक कुमार परवीन चिंदेल आदी ने कहा कि इस तरह खुले में नगरपरिश्ट के दोरा कुडे को जलाया जा रहा है जो कि सरसर गलत है क्योंकि जिस स्थान पर ये कुडा जलाया जा रहा है उस थान से एस्ट्रीम कारलियर स्कूल तह्षील वग अन्य कारलियर हैं जिनमें हजारों के संख्या में लोग अपने कारियों को करवाने के लिया आते हैं जिनें इस दूशित बातावर्ण का सिकार होना पड़ रहा है कूडे के जलने से उठ रहे धुएं से सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है तता सीधे सीधे बीमारियों को नियोता दिया जा रहा है नगरपरिशत को कूडे को जलाना नहीं चाहिए बलकि एक सुनिश्च स्थान पर दफनाया जाना चाहिए लोगों ने परशाशन वर नगरपरिशत के अधिकारियों को चिताया है कि अगर शिखरी यहां कूडा जलाना बंद नहीं किया गया तो इसकी शिकायत परदूशिन नियंतरन बोर्सिक की जाएगी लोगों ने बताया कि हजारों की संख्या में लोगों का एक साथ लगते कारलियों में आना होता है तो चंद कदमों की दूरी पर स्कूल भी है जिसमें हजारों की संख्या में बच्चे शिक्षा ग्रहन कर रहे हैं उनके स्वास्ते के साथ भी खिलवार किया जा रहा है जो क तब विश्य में ऐसा दुबारा नहीं होगा. तब अपना पूरा करकाट जलाया जा रहा है। उसे भारी प्रदूशन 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 आप लएगा.